तो नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाएंगे बूंदी का रायता। ये रायता बहुत ही टेस्टी होता है, टेस्टी के साथ काफ़ी हेल्दी भी होता है। गर्मियों में डाइजेशन को बेहतर बनाने में भी मदद करता है और पेट में कब्ज गैस हो तो उसको भी ठीक करता है। तो खाना खाने के बाद ज़रूर खाएं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए बूंदी ले लीजिए, आप अपने हिसाब से जितना आप बना रहे हैं उसी हिसाब से बूंदी ले लीजिएगा। तो नॉर्मल पानी से इसको धुल लेते हैं। ये मार्केट में आसानी तरीके से बूंदी मिल जाता है और घर पर भी आसानी तरीके से बनाया जाता है। तो इसको एक दो पानी धुल लीजिए ताकि इसमें स्मेल और एक्स्ट्रा ऑयल हो तो निकल जाए और अच्छे से छान कर साइड कर लीजिए। तो इसके लिए दही ले लीजिए, आपको मीठी दही नहीं लेना है, ना ज़्यादा खट्टी लेना है, नॉर्मल लेना है, बट थोड़ा बहुत इसमें खटास होना चाहिए। तो इसको क्या कीजिए कि गहरे बर्तन में निकाल लीजिए और जो इस बॉल में लगा हुआ है दही उसको भी थोड़ा सा पानी ऐड कर कर साफ करके इसमें ऐड कर लीजिए। अब इसको अच्छे से फेंट लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे हम दही में पानी वगैरह ऐड कर कर फेंट चुकी थी, तो वीडियो दिखाई हूँ क्योंकि पहले से ही मेरे पास पड़ा हुआ था। तो बच्चे मेरे जिद करने लगे कि मम्मी मुझे रायता खाना है, तो हमने सोचा कि आप लोगों के बीच में भी शेयर करना चाहिए। तो आपको किस तरीके से पतला या मोटा रखना है मैं बता दे रही हूँ। जैसे छाछ होता है उससे थोड़ा सा आपको मोटा रखना है। तो चलिए इसमें बूंदी ऐड कर लेते हैं। तो दोस्तों जब आपको रायता खाना है तभी दो मिनट पहले बूंदी धुल लीजिएगा और फिर ऐड कीजिएगा। इस तरीके से क्या होता है कि जब हम खाते हैं तो बूंदी क्रंचीपन आता है तो अच्छा लगता है। तो भुना हुआ ज़ीरा ऐड करेंगे आधा चम्मच, हाथों से थोड़ा सा क्रश कर लीजिएगा। इससे क्या होता है कि इसमें खुशबू बहुत ही अच्छे से उभर कर आता है। लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे अपने स्वाद अनुसार। अब भुना भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड करेंगे आधा चम्मच छोटे चम्मच से। तो सादा नमक ऐड करेंगे और काला नमक ऐड करेंगे, दोनों को मिक्स करके आप ऐड कीजिएगा अपने स्वाद अनुसार। तो हरी कटी हुई धनिया ऐड करेंगे, अगर आपके पास है तो ऐड कीजिए, नहीं तो इसके बगैर भी रायता बहुत ही अच्छी बनती है। बस ये कलरफुल होने के लिए होता है, इसमें कोई टेस्ट में बदलाव नहीं है। चाट मसाला ऐड करेंगे छोटे चम्मच से एक चम्मच। तो ये सब चीज़ों को ऐड करने के बाद इसको मिक्स करेंगे। तो ये रायता बहुत ही टेस्टी बनता है और हमारे पाचन यानी खाना खाते हैं दोस्तों तो जो भी खाना नहीं पचता है तो ये पचाने में मददगार होता है। तो इस गर्मियों में इसको बनाकर ज़रूर खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है और हमारे तरीके से एक बार ज़रूर बनाकर देखें। अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें और चैनल पर न्यू है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में ज़रूर बताएं कि ये रेसिपी आपने बनाया और आपको कैसा लगा। एक प्यारा सा कमेंट देना ना भूलें।
तो चलिए सर्व कर लेते हैं, क्योंकि हमारे बच्चे ऑलरेडी तैयार हैं खाने के लिए। तो दोस्तों, मेरे बच्चों को बहुत ही ये रायता पसंद आई। आपको पसंद आई कि नहीं, ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आपके कमेंट का हमें बेसब्री से इंतज़ार है, तो बताना ना भूलिएगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए खुद ध्यान रखिए और मेरा ध्यान रखिए और नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए। तो धन्यवाद, thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए।